Hey guys, welcome back to the channel super idea. Super ideas में आप लोगों का एक बार फिर से स्वागत है। तो बात करते हैं उत्तराखंड गाइडलाइंस की। उत्तराखंड गाइडलाइंस पे अपडेट आ चुकी है। एक बार फिर से लॉकडाउन को 7 सितंबर से 14 सितंबर तक बढ़ा दिया गया है। तो किन किन चीज़ों पर पाबंदियां हटी हैं, कोई चीज़ बदली है या नहीं बदली है, चलिए आज के इस वीडियो में हम देखते हैं कौन कौन सी पाबंदियां बरकरार हैं और किन चीज़ों पर छूट बरकरार है। वीडियो शुरू करने से पहले अगर आप लोग इस चैनल पर नए हैं तो लेटेस्ट न्यूज़ अपडेट्स के लिए अगर अभी तक भी आप लोगों ने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि जैसे ही वीडियो अपलोड होती है उसकी नोटिफिकेशन आप लोगों को मिल सके। तो चलिए शुरू करते हैं वीडियो को। उत्तराखंड सरकार ने कोरोना कर्फ्यू को 14 सितंबर तक बढ़ा दिया है। तो सोमवार को इसके लिए यानी कि आज नई एसओपी भी जारी कर दी गई है जिसमें कोई बदलाव नहीं किया गया है। पिछले 2 बार से कोई बदलाव नहीं किया जा रहा है गाइडलाइंस में, तो सभी नियम और शर्तें पहले जैसी ही रखी गई हैं। मुख्य सचिव एवं राज्य आपदा प्रबंधन प्राधिकरण के मुख्य कार्यकारी अधिकारी डॉक्टर सुखबीर सिंह संधू ने कोविड कर्फ्यू के संबंध में सोमवार को आदेश जारी कर दिया है। तो कौन कौन सी बंदिशें बरकरार हैं? अगर आप उत्तराखंड में आ रहे हैं तो डबल डोज अगर आपने ली है वैक्सीन की, उसके 15 दिन की रिपोर्ट पर आप राज्य में प्रवेश कर सकते हैं। और अगर आपके पास डबल डोज नहीं ली है आपने, सर्टिफिकेट नहीं है आपके पास, एक डोज ली है या अभी तक आपने वैक्सीनेशन नहीं ली है, तो आपके लिए 72 घंटे की आरटीपीसीआर नेगेटिव रिपोर्ट जरूरी रहेगी। विवाह समारोह में 50 लोगों के शामिल होने की शर्त लागू है। इसी तरीके से शव यात्रा में भी 50 से अधिक लोग शामिल नहीं हो सकते हैं। विवाह समारोह में 50 लोग शामिल हो रहे हैं तो उनके लिए भी आरटीपीसीआर जरूरी है। दूसरे राज्यों से अपने पैतृक गांव लौटने वाले प्रवासियों के लिए ग्राम प्रधान की निगरानी में आवश्यकता अनुसार 7 दिन क्वारंटाइन सेंटर में एकांतवास में रहेंगे। ये पहले की तरह लागू है अभी भी। नेक्स्ट बात करते हैं और क्या है। सैलून और स्पा 50% क्षमता के साथ खुले। प्रदेश में सभी स्पा सैलून खोलने की अनुमति है। सभी पहले की तरह 50% क्षमता के साथ खुले हैं। इससे पहले gym, shopping mall, cinema hall, swimming pool, मनोरंजन पार्क, थिएटर, ऑडिटोरियम, इससे संबंधित सभी गतिविधियां 50% क्षमता के साथ खोलने की अनुमति है। होटल में भी स्पा खुलेंगे। सरकार ने होटलों में स्थित कॉन्फ्रेंस हॉल, स्पा और जिम को भी 50% क्षमता के साथ खोलने की अनुमति दी हुई है। और सरकारी गैर सरकारी प्रशिक्षण संस्थान की बात करें तो प्रदेश में 18 वर्ष से ऊपर के प्रशिक्षुओं के लिए सरकारी और गैर सरकारी प्रशिक्षण संस्थान कोविड प्रोटोकॉल के अनुपालन के साथ खोलने की अनुमति है। इसके अलावा नाइट कर्फ्यू जारी रहेगा। तो प्रदेश में जो नाइट कर्फ्यू रहेगा वो बाजार सुबह 8 बजे से रात 9 बजे तक खुलेंगे। नगरीय क्षेत्रों में स्थित होटल, रेस्टोरेंट, भोजनालय और ढाबे रात 10 बजे से सुबह 6 बजे तक बंद रहेंगे। तो ये थी दोस्तों आप लोगों के लिए अपडेट उत्तराखंड की गाइडलाइंस की। इसी तरीके से हर एक स्टेट की गाइडलाइंस, उत्तराखंड की न्यूज़ और लेटेस्ट न्यूज़ जानने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, साथ में बेल आइकन को प्रेस कर सकते हैं ताकि जैसे ही वीडियो अपलोड हो उसकी नोटिफिकेशन आप लोगों को मिल जाए। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। फिर मिलते हैं नई जानकारी के साथ, तब तक बने रहिए Super ideas पर।